नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रुखसार खान और आप देख रहे हैं टीवी इंडिया आटीव आईए रुख करते हैं आज की कुछ खास ख़बरों की वर वारिष्ट पुलिस अदिक्षक डाक्टर एस चनपपा द्वारा प्राधियों के वरिदु चलाए जा रहे है धरपकड अभ्यान के अंतरगात अपर पुलिस अदिक्षक नगर एवं चेतरादिकारी दिर्ते के निर्तेत में बीती रात सहरनपुर क्राइम ब्रांच वा थाना सदर बाजार पुलिस को बड़ी कामियाभी मिली जिसमें रात के समय गस्त के दोरान मुख्बिर की सूचना पर छिनवना मोड के पास आवास विकास कालोनी में खाली पड़े मकान से डकाइटी की होजना बनाते समय चोर गिरों के आठ लुटोरों को गिरफतार किया है तथ चला है कि यह लोग जनपद में काफी दिनों से सक्रिय होकर रातरी में हतियारों से लैस होकर सून सांच छेतर में आने जाने वाले वेक्तियों के साथ लूट पाट करते थे और चोरि वाय लूट की मोटरसाइकलों को आवास विकास के बने मेकानों में छुपा देते थे य बैंक जनपद में अन्य कई घटनाओं को अंजाम दे चुका है जिसके संबन्द में जनपद के अन्य थानों में भी मुकदमा दर्ज है सहरनपुर से बीरोचीफ हैदर अंसारी की रिपोर्ट पुल आठ अविपों का गिरप्तारी किया गया है इन्होंने पहले भी हाँ ताना दिहात इसके अलावा और पाँच रहिकल्स परामद होए है इसका डेटेल हम पता करवा रहे है कि कहां कहां से लोग एक पिये हैं तो यह कुछ कटा हुआ मतलब पार्ट्स भी मिला हुआ है और यह जो पूरा गिरोगों को अट लोगों का गिरपतार किया गया है और भी जो भी लोग इसमें जोड़े हुए हैं इसमें हम लोग करवाई की जा रहे हैं और पाकी इनके आगे की करवाई गैलिस्टर की करवाई की जाएगी और टीम के लिए मेरे द्वारा नाम गोशिप की आगे है पहले भी इनका अप्रादी की तिहास है और अभी भी अमारा जो तिहास में तीनता वह भी गाड़ी बरामद हुए हैं और एक नागल से रिलेटेड है गाड़ी वह भी बरामद हुए हैं इसके अलाबा अन्य में गरोल का फक्रा गरिया है और भी गहराय से चान्विल कर रहे हैं जो भी तर्थे समय आया है तो ने मॉसर कर रहे हैं पोटो अपने